नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PROFIT STUDY में। तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं RRC Group D 2019 का जो यहाँ पे एग्जाम हुआ था। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे कि रिजल्ट पब्लिक के बाद यहाँ पे एक के बाद एक यूनिट के तरफ से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का जो प्रोसेस है उसे कंडक्ट कराने के रिगार्डिंग यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट जो आपका डीवी के रिगार्डिंग नोटिस है वो रिलीज़ किया जा रहा है। तो ऐसा ही एक नोटिस आज हम आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। रेलवे रिक्रूटमेंट सेल सिकंदराबाद की तरफ से, साउथ सेंट्रल रेलवे सिकंदराबाद की तरफ से फाइनली इसका फुल शेड्यूल जो है वो जारी कर दिया गया। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि डीवी में कितने कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्टेड किया गया, हम बेसिकली बात करेंगे CCAA वालों का, course complete act apprenticeship candidate वालों का, और फाइनली कितना कट ऑफ गया है, क्योंकि आप सभी को पता है कि जितना इस बार इस कट ऑफ गया है इस भर्ती में, उतना कट ऑफ आने वाला भर्ती में आपको देखने को नहीं मिलेगा। एकदम 100% आप लिख के ले लो कि आने वाला भर्ती में आपको इतना परसेंट कट ऑफ नहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि आने वाला टाइम में यहाँ पे कैंडिडेट बहुत ज़्यादा हो जाएंगे रेलवे से अप्रेंटिसशिप का। और ये भी बात सही है कि आने वाला टाइम में यहाँ पे अगर आप आईटीआई किए हैं या फिर रेलवे से अप्रेंटिसशिप किए हैं तो ही यहाँ पे जो ग्रुप डी का पहले पोस्ट था जिसे आप यहाँ पे कन्वर्ट करके मर्ज करके ग्रुप सी में कन्वर्ट कर दिया गया है, उन सभी पोस्ट के लिए आईटीआई और यहाँ पे रेलवे से अप्रेंटिसशिप जो किए हैं कैंडिडेट सिर्फ वही एलिजिबल होंगे। सिर्फ टेंथ पास वालों के लिए रेलवे में आप कोई भी जॉब नहीं रहेगी। सीधा यहाँ पे इसके रिगार्डिंग रेलवे ने पहले भी नोटिफिकेशन दिया था कि टेंथ पास वाले कोई भी पोस्ट पे अप्लाई नहीं कर पाएंगे रेलवे का। तो चलिए देखते हैं कि फाइनली कितने कैंडिडेट शॉर्टलिस्टेड हुए हैं, कट ऑफ वगैरह क्या गया है। और यहाँ पे देखिए बता दिया गया है कि list of candidate shortlisted for document verification and medical examination requirement for level 1 post RRC एक ऑब्लिक दो हज़ार उन्नीस, जिसका एग्जाम है 17/8/2022 से लेकर 11/10/2022 तक कंडक्ट कराया गया था। अगर टोटल बात करें कितने कैंडिडेट यहाँ पे शॉर्टलिस्टेड हुए हैं तो देख लीजिए 22/1/2023 of non PWD candidate excluding CCA candidate by Railway Recruitment Cell Secunderabad 9303 candidate who are provisionally qualified to attend document verification DV and medical examination to be held from 7/2/2023 onward। मतलब 7 फरवरी से आपका यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग जो प्रोसेस है वो होगा। जितने भी रिलेवेंट डॉक्यूमेंट बनते हैं सभी आपको अपने जो भी अभी तक नहीं बनवाए होंगे, जो भी आपका इधर उधर डॉक्यूमेंट होगा सारा एक जगह करके आपको रेडी रहना है। 7 फरवरी से आपका डीवी जो है शुरू हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट अगर यहाँ पे देखते हैं, और यहाँ पे आपको इसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन भी दिया जाएगा कि the detail of the venue, date and time of DV will be estimated in due course.
On estimation of venue details, candidate can download call letter for DV from RRC web page on South Central Railway. तो जब इसका आएगा कॉल लेटर तो उसमें आपको नोटिफिकेशन के तहत यहाँ पे इन्फॉर्म भी किया जाएगा आप सभी को मेल के माध्यम से, एसएमएस के माध्यम से कि फाइनली आपका ई कॉल लेटर जारी कर दिया गया है और डाउनलोड करके सभी को जहाँ पे बुलाया है वहाँ पे सभी कैंडिडेट को जाना है अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग, मेडिकल के रिगार्डिंग। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है कि CCAA वाले जितने भी कैंडिडेट हैं, ठीक है, टोटल यहाँ पे देखिए 9303 कैंडिडेट और उनचास पेज में आपका जो ये पीडीएफ है वो निकाला गया है। उसके बाद यहाँ से देखिए आपका टोटल जितने भी कैंडिडेट शॉर्टलिस्टेड है सभी का रोल नंबर स्टार्ट होता है, roll number for PWD candidate. Scroll करके नीचे बढ़ोगे तो यहाँ पे देखिए यहाँ से आपका roll number of CCA candidate का स्टार्ट होता है, तो यहाँ से आपका CCAA वाले जितने भी कैंडिडेट होंगे चेक कर लीजिएगा। सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि कट ऑफ का क्या सीन देखने को मिला, कट ऑफ का क्या है वो आप यहाँ पे देख लीजिए। तो चलिए हम पीडीएफ के इंडिया चलते हैं। ये पीडीएफ जो है ऑफिशियल साइट पे भी मिल जाएगा साउथ सेंट्रल सिकंदराबाद के, और नहीं तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पे ज्वाइन नहीं किए हैं तो वहाँ पर भी ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर भी आपको बहुत सारे अपडेट जो है दिए जाते हैं। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करते हैं कि कट ऑफ के रिगार्डिंग। तो फाइनली हम कट ऑफ वाले पोर्शन पे आ गए हैं और यहाँ पे आप पीडब्ल्यूडी में देख लीजिए वीएच का कितना गया है, एचएच, ओएच और एमडी। उसी तरह नॉन पीडब्ल्यूडी में देखिए कि अनरिजर्व में आपका 60.17 पे सिलेक्शन हुआ, एससी में आपका इक्यावन, एसटी में 50, ओबीसी में थोड़ा सा ज़्यादा कट ऑफ अंठावन पॉइंट वन टू टू और ईडब्ल्यूएस में इक्यावन पॉइंट वन सेवन परसेंट पे आपका सिलेक्शन हुआ है। जो आपका ईडब्ल्यूएस और यहाँ पे एससी दोनों का जो कट ऑफ है करस्पॉन्डिंग आसपास देखने को मिल रहा। एक्स सर्विसमैन का देखिए 30.5% पे सिलेक्शन हुआ। वहीं अगर CCAA का बात करते हैं जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, CCAA का बात करेंगे तो देखिए तीस दशमलव जीरो एक चार चार आठ पे आपका सिलेक्शन किया गया है। आगामी जितनी भी भर्ती है रेलवे का, CCAA वालों ध्यान से सुन लीजिए, इतना कट ऑफ आपको देखने को नहीं मिलेगा। आप सोच रहे होंगे कि 30 नंबर पर सिलेक्शन हो जाएगा आने वाले टाइम में, जी नहीं, इसमें आपको 35, 34, 33 या फिर 40 तक भी आपका नंबर देखने को मिल सकता है, क्योंकि आने वाले टाइम में रेलवे से अप्रेंटिसशिप के कैंडिडेट यहाँ पे बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। आपके लिए बेनिफिट ये भी है कि यहाँ पे टेंथ का जो क्वालिफिकेशन है उसको हटा दिया गया है। अब जैसे कि ग्रुप डी से ग्रुप सी आपका हो गया, सेम उसी तरह यहाँ पे टेंथ से आपका ये बढ़ाकर आईटीआई या फिर एनएससी नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट ये कर दिया गया है। या तो आपके पास आईटीआई का क्वालिफिकेशन होना चाहिए और नहीं तो आपके पास नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट होना चाहिए, वो भी सिर्फ रेलवे का। ऐसा नहीं कि डीआरडीओ, आईओसीएल, इसरो, तमाम तरह का जो भी यहाँ पे सरकारी भर्ती या फिर सरकारी अप्रेंटिसशिप निकलता है उसका सर्टिफिकेट आप लाओगे तो हो जाएगा, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। ठीक है, मैं फिर से बता दे रहा हूँ कि आने वाला जो भी रेलवे में जितना भी रिक्वायरमेंट होगा, मिनिमम उसका जो क्वालिफिकेशन है या तो आईटीआई है या तो आपका एनएससी है, नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट, ठीक है। टेंथ के बाद जिन्होंने रेलवे से अप्रेंटिसशिप किया है वो फॉर्म भर सकते हैं, और नहीं तो जिन्होंने आईटीआई किया है वो भर सकते हैं। टेंथ पास वाले के लिए रेलवे में आप कोई भी जॉब नहीं बची, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही। बाकी इसके रिगार्डिंग अगर आपका कुछ डाउट है, कुछ फीडबैक है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलेंगे आपसे नई भर्ती नई जानकारी के साथ। चैनल पर फर्स्ट टाइम है सब्सक्राइब करके बेल बटन ऑन कर दीजिएगा ताकि इसी तरह भर्ती का इन्फॉर्मेशन आप सभी को देखने को मिलते रहे। चलिए तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।